हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, ठीक है। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास होने वाली है, क्योंकि आज का वीडियो आप लोगों के द्वारा जो क्वेश्चंस पूछे गए थे एग्ज़ाम को लेकर कि जो अभी एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है उसमें आपका आंसर शीट यानी जो उत्तर पुस्तिका है वो कितने पेज की मिलेगी और सप्लीमेंट्री यानी आंसर शीट जो एडिशनल आंसर शीट है वो मिलेगा या नहीं मिलेगा, और उसके बाद कि अच्छे से अच्छे से लिखें, मतलब आपको अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए, अच्छे मार्क्स लाने के लिए आप कैसे इफ़ेक्टिव तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो इन सभी प्रश्नों का आप आंसर जानेंगे आज के वीडियो में। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है और मैं आपको एक एक नोट बिल्कुल पॉइंट वाइज बताते जाऊंगा कि आपको किस प्रकार से लिखना है, क्योंकि देखिए आपका जो आंसर शीट होता है उसमें आपका लिखने का जो तरीका है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है और वो चेकर के लिए एक इफ़ेक्टिव देता है, जिससे आपको मार्क्स अच्छे मिलते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले अब मैं आपको ये भी बताऊंगा कि वो आंसर शीट जो अभी आपको मिलने वाली वो लगभग कितने पेज की होगी, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल भी इसको आप नहीं कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम देखते हैं, ये एक जो आप यहाँ पास देख रहे हैं ये एक टॉपर की कॉपी है, ठीक है, जो 2020 का जो एक टॉपर स्टूडेंट है, ठीक है, उसकी कॉपी है। तो देखिए सबसे पहले आपका जो फ्रंट पेज होता है ना उसमें काफ़ी सारे फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करनी पड़ती है, ठीक है। जैसे जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा वो सेट कौन सा है उसको लिखना होता है, उस जो सब्जेक्ट का कोड लिखना होता है, विषय कोड लिखना होता है, और फिर सब्जेक्ट नेम। ये तो नॉर्मल चीज़ें हैं, लेकिन हाँ इन सभी चीज़ों को लिखने के लिए आपको काफ़ी ध्यान देना पड़ेगा, कोई भी चीज़ गलत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद जो रोल नंबर, देखिए रोल नंबर और सिग्नेचर आपको बिल्कुल क्लियरली आपको अच्छे से लिखना होता है, ठीक है। अब इसके बाद अगर बात करें तो जो आपके पास क्वेश्चन है, बहुत सारे स्टूडेंट्स के ये क्वेश्चंस आ रहे थे कि सर क्या क्वेश्चन नंबर वन से हम लिखना स्टार्ट करें या फिर हम लास्ट क्वेश्चन से लिखना स्टार्ट कीजिए करें। तो देखिए ये आपको मैटर नहीं करता है, लेकिन ध्यान रखिए मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप छोटे क्वेश्चन से है ना स्टार्ट करते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। मैथ सब्जेक्ट की बात अलग है, मैथ सब्जेक्ट में आप स्टेप बाय स्टेप उसमें क्वेश्चंस को सॉल्व करने होते हैं, तो आप डेफिनेटली आप सबसे जो ज़्यादा नंबर के हैं यानी छः नंबर के हैं उसको आप स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन बाकी सभी सब्जेक्ट के लिए आप छोटे क्वेश्चन से ही स्टार्ट करें तो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि आप बड़े क्वेश्चंस को याद करने के लिए फिर से आप एक से दो बार थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं, यानी मतलब आप उसको रिकॉल करते हैं, सोचते हैं, तब जाके लिखते हैं, तो ज़्यादा अच्छा होगा आप छोटे छोटे क्वेश्चंस को कंप्लीट करते जाइए और उसके बाद वहाँ तक पहुँचे तो बिल्कुल आपको टेंशन भी नहीं रहेगा, ठीक है। हालांकि आपके पास काफ़ी समय रहेगा क्योंकि आपको घर पे लिखना है, ठीक है, तो इसमें कोई मैटर नहीं करता है, लेकिन आपको अच्छे तरह से लिखना है और इफ़ेक्टिव तरीके से, तो ये ज़रूर आप तरीका अपनाइए कि पहले छोटे क्वेश्चंस को लिखते जाइए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि आपको जो सेक्शन आप क्वेश्चन पेपर से देख रहे हैं उस सेक्शन का नाम डालकर फिर उसके बाद जो आंसर, और बहुत से स्टूडेंट्स ये भी पूछ रहे थे क्या क्वेश्चंस लिखना ज़रूरी है, तो देखिए क्वेश्चंस को लिखना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, आपको क्वेश्चंस नहीं लिखना है, डायरेक्ट उसका आंसर नंबर डालिए आप, ठीक है। अगर आप क्वेश्चन नंबर वन का आंसर दे रहे हैं तो आप यहाँ लिखिए आंसर नंबर वन, उत्तर क्रमांक एक डालिए, ठीक, बिल्कुल मार्जिन कर दीजिएगा, ये मार्जिन ऑलरेडी रहता है जो आपको आंसर शीट मिलेगी, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से, फिर उसके बाद उत्तर क्रमांक लिखने के बाद वहाँ पास नीचे अंडरलाइन कीजिएगा, एक से दो लाइन आप छोड़ दीजिए, फिर उसके बाद उसका आंसर लिखिए, ठीक है। ऐसे ही अगर मान लीजिए आपको ये पेज जो है, इस पेज में कुछ क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाते हैं और हो सकता है लास्ट के दो तीन लाइन बच रही हैं, तो मैं ये सजेस्ट करूंगा आपको कि ये दो तीन लाइन आप छोड़ दें, और अगर आपको ऐसा पता है कि ये तीन लाइन में आपका जो आंसर देने वाले हैं वो कंप्लीट नहीं हो पाएगा, तो इस स्थिति में इसको इसको स्किप कर दीजिए, ठीक है। नीचे पीटीओ लिखकर आप आगे बढ़ जाइए, ठीक है। तो ये इसका एक ऐसा एक इफ़ेक्टिव तरीका है और बिल्कुल क्लियर राइटिंग में आपको लिखना है, ठीक है। नीट एंड क्लीन होना चाहिए, बिल्कुल साफ लिखना है। अगर बात करें डायग्राम का, तो डायग्राम आप बेशक आप पेंसिल से बना सकते हैं, और अगर फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में डायग्राम आप पेन से भी बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन बायोलॉजी की बात करें और भी अदर सब्जेक्ट की बात करें तो उसमें आप अच्छे से पेंसिल से आप डायग्राम बनाइए और उसका जो नॉमिनेट करते हो तो आप ब्लैक पेन से उसका नाम लिख सकते हो, यानी नामांकन जो करते हो आप तो उसको आप ब्लैक पेन से लिख सकते हैं, ठीक है। हेडिंग डालने के लिए आप यूज़ ब्लैक पेन का यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो ये सभी चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और रही बात अभी आपको कितना पेज मिलेगा, तो देखिए आपको मेन आंसर शीट जो मिलेगा वो 20 पेज का होगा, और जो आपको सप्लीमेंट्री यानी एडिशनल आंसर शीट जो मिलेगा वो 8 पेज का होगा, ठीक है, यानी 40 वो और ये 16। तो इस प्रकार से ये आपको इस बार आंसर शीट मिलने वाले हैं। और भी आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर किस प्रकार से कहाँ से मिलेंगे, तो उसके लिए भी मैं इंपॉर्टेंट प्रश्नों का वीडियो अपडेट कर दूंगा, तो वो आप वहां से भी देखकर लिख सकते हैं। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जैसे हम वीडियो अपडेट करेंगे तो उसकी आपको जानकारी मिल सके। ठीक है, तो बिल्कुल हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। मैं लगभग सभी सब्जेक्ट का इम्पॉर्टेंट, बहुत ही सेलेक्टेड क्वेश्चंस, यानी उसी में से आपके चांसेस बहुत ज़्यादा बनेंगे कि उसी में से प्रश्न पूछे जाएंगे, वो आपके सामने मैं प्रश्न लाने वाला हूँ। ठीक है, तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही, और आप सभी लोगों के लिए पेपर के लिए wish you best of luck. ठीक है, okay, thank you and God bless you.